अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to back my YouTube channel. मैं गुलाम रसूल आज फिर आया हूँ एक नए वीडियो के साथ, जिसमें मैं आपको बताऊंगा arabicstyle में ब्रेड हम लोग किस तरीके से बनाते हैं। इसका ब्रेड का नाम है manakish ज़ातर ब्रेड। साथ में हम बनाएंगे यहाँ पर ही Pizza, मिनी Pizza. तो ये दो ब्रेड अरबी लोग को ब्रेकफास्ट में सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं खाने के लिए। तो हम लोग इसे किस तरीके से बनाते हैं, इसमें हम लोग क्या-क्या इस्तेमाल करते हैं, मैं आपको पूरा दिखाने वाला हूं। तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट्स भी जरूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। सबसे पहले हम लोग डो बनाएंगे। उसके लिए हमने यहाँ पर एक बॉल में 125 ml milk ले लिया है। साथ में उसमें ऐड कर लिया है 1 टीस्पून salt. उसी के साथ इसमें ऐड कर लेते हैं 3 tablespoon Suger, चीनी जो हमारी है। साथ में ऐड कर लेते हैं 1 टीस्पून backing powder. उसी के साथ ऐड करेंगे 2 tablespoon dry yeast. साथ में ऐड कर लेते हैं हाफ कप ऑयल 65 ml। अब इन सबको अच्छे से मिला देते हैं। मिला लेने के बाद इसे साइड करके रख देते हैं। अब यहाँ पर एक दूसरा बॉल ले लेते हैं, उसमें ऐड कर लेंगे 3 कप फ्लोर, मैदा है हमारा 700 ग्राम। अब जो मिक्सचर हमने बना के रखा था उसको इस मैदे में ऐड कर देना है हमें। साथ में ऐड करेंगे 200 ml water, पानी। अब इसे अच्छे से मिलाकर सॉफ्ट डो रेडी कर लेना है हमें। देखिए मैं अच्छे से पहले मिला लेता हूँ। आपका डो जितना अच्छा बनेगा आपका Pizza, manakish, ज़ातर ब्रेड जो है वो अच्छा बनेगा। तो इसीलिए अच्छे से डो को पहले मिक्स करेंगे ताकि कहीं भी वो ड्राई ना रहे। अच्छे से देखिए हमने यहाँ पर मिला लिया है। मिला लेने के बाद इसे बॉल में फिर से ट्रांसफ़र कर देते हैं और इसे कवर करके 1 घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं ताकि जो डो है हमारा वो अच्छा फूल जाए और ब्रेड बनने के काबिल हो जाए। देखिए 1 घंटा हमारा हो चुका है। अब मैं इसे चेक कर लेता हूँ, मैं आपको दिखा देता हूँ कितना अच्छा ये बना है। देखिए कितना अच्छा ये फूल चुका है। अब इसे हम छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेते हैं। पहले हम लोग manakish बनाएंगे, ज़ातर ब्रेड जो है हमारा वो पहले हम बना लेते हैं। उसके लिए हमने यहाँ पे छोटे-छोटे पीसेस कट कर लिए हैं अपने डो के। आप जिस साइज़ में चाहे उस साइज़ में बना सकते हैं, बड़े साइज़ में भी बना सकते हैं, इसे छोटे साइज़ में भी बना सकते हैं। मैं मीडियम साइज़ में बनाया हूँ। तो इसे हमने अच्छे से कट कर लिया डो को। उसके बाद इसे फ्लाइट कर लेते हैं अपने बेलने से, रोल कर लेते हैं। रोल करने के बाद देखिए ट्रे में हमने यहाँ पे रख लिया है। अब ज़ातर ब्रेड बनाने के लिए हमें ज़ातर का ज़रूरत पड़ेगा, तो हमने यहाँ पर एक बॉल में 3 tablespoon zaatar ऐड कर लिया है। साथ में 4 tablespoon olive oil add कर लेना है। उसके बाद इस ज़ातर को हमें मिला लेना है ऑयल के साथ। अब ये जो हमारा मिक्सचर रेडी हो गया है, अब इसे हम अपने ब्रेड में ऐड कर देंगे। देखिए ब्रेड में इस तरीके से फैला देते हैं अच्छे से।
देखिए ब्रेड में इस तरीके से अच्छे से लगा देने के बाद अब इसे हमें बेक कर लेना है 180 डिग्री पर 15 मिनट के लिए। ये देखिए हमारा manakish रेडी हो गया है ज़ातर ब्रेड। आप चाहें तो इसी तरीके से ज़ातर के जगह में चीज़ खली ऐड करके दूसरा manakish भी बना सकते हैं। मैं आपको उसके रेसिपी नहीं दिखा रहा हूँ, आपका अगर आपको उसका रेसिपी चाहिए तो लिंक में आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ से जाकर चेक कर लीजिए हम लोग उसे किस तरीके से बनाते हैं। अब देखिए ये रेडी हो गया है हमारा manakish ज़ातर ब्रेड। दूसरा अब हम लोग है मिनी Pizza बनाएंगे, तो उसके लिए भी हम लोग देखिए यहाँ पर फ्लोर ऐड कर लेते हैं। पहले जो, जो हमने डो बनाया था उस डो को छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेते हैं। कट करने के बाद डायरेक्ट हम लोग ट्रे में इसे ऐड कर देंगे डो को। देखिए मैं यहाँ पर ट्रे में ऐड कर देता हूँ। उसके बाद इसे हमें 10 मिनट के लिए छोड़ देना है ताकि ये अच्छा सॉफ्ट हो जाए और जो डो है वो थोड़ा फूल जाए, ताकि इसको जब हम प्रेस करेंगे तो ये आराम से प्रेस हो जाएगा। अब Pizza बनाने के लिए कुछ ingredients चाहिए होगा, वो हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। उसके लिए हमने यहाँ पर mozzarella cheese लिया है, साथ में हमने ब्लैक ऑलिव लिया है, आप चाहें तो ग्रीन ब्लैक मिला के ले सकते हैं। साथ में टमाटो को चॉप करके हमने रखा है, कैप्सिकम को चॉप करके रखा है और मशरूम को भी चॉप करके रखा है। साथ में हमने यहाँ पर Pizza का सॉस ले लिया है ताकि Pizza अच्छा से बन सके हमारा। अब देखिए 10 मिनट हो चुका है हमारा। अब इससे हम फ्लैट कर देते हैं अपने Pizza के डो को। देखिए ये कितना अच्छा फ्लैट हो रहा है। अगर 10 मिनट आप इसे नहीं छोड़िएगा तो इस तरीके से फ्लैट नहीं होगा ये, ठीक है, इसलिए 10 मिनट पहले छोड़ दिया जाता है। अब इसे कांटे चम्मच से इस तरीके से डिज़ाइन दे दीजिएगा, देखिए बीच में। अब इसके ऊपर से हम पहले Pizza सॉस जो है अच्छे से लगा लेते हैं ताकि जो खाने में है वो मज़ेदार हो। साथ में इसके ऊपर से हम पहले मशरूम ऐड करेंगे, उसके बाद कैप्सिकम ऐड करेंगे चॉप किया हुआ, साथ में ऐड कर लेंगे टमाटो का चॉप किया हुआ इसके ऊपर से। उसके बाद जो है ब्लैक ऑलिव हम इस तरीके से सजा देते हैं अच्छे से ताकि देखने में भी अच्छा लगेगा। अब इसके ऊपर से हम mozzarella cheese को ऐड करेंगे। देखिए mozzarella cheese ऐड करने के बाद अब इसे बेक करना है हमें 180 डिग्री पर 15 मिनट के लिए, ताकि जो है अच्छा से ये कुक हो जाए। अब ये मैं इसे बेक कर लेता। ये देखिए ये Pizza हमारा रेडी हो गया है खाने के लिए। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।